हेलो प्यारे बच्चों, welcome back on my YouTube channel. और हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे फिजिक्स। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है विद्युत क्षेत्र। तो सबसे पहले हम विद्युत क्षेत्र के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो वन बाई वन बात करेंगे और अच्छे से इसको समझेंगे। चलिए, तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे विद्युत क्षेत्र की, कि ये विद्युत क्षेत्र क्या होता है। तो पिछले video के अंदर हमको पता है कि एक आवेश होता है, अगर कोई वस्तु आवेशित होती है तो वो क्या करती है, किसी वस्तु को अपनी ओर खींच लेती है, अपने से क्या कर देती है, दूर कर देती है। ये हमने पिछले video में पढ़ा था। ठीक है, अब देखो, अगर ये कोई आवेश है और इसके चारों ओर कुछ ना कुछ क्या होगा, यानी कि वो यहां तक ये उसका क्षेत्र हो गया, यानी कि इस आवेश के अंदर अगर कोई वस्तु आती है यहाँ पे, तो ये क्या कर लेगा, अपनी ओर इसको क्या कर लेगा, खींच लेगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, जैसे हमने एक कोई आवेश रखा, यहाँ पे रखा, तो इसने क्या कर लिया, इसको अपनी ओर खींच लिया या अपने से क्या कर दिया, दूर कर दिया, या तो आकर्षण बल लगा दिया या फिर क्या कर दिया, प्रतिकर्षण बल लगा दिया। इसका मतलब यहाँ पे क्या है, विद्युत क्षेत्र है। ठीक है, अगर हमने यहाँ पे रखा तो यहाँ पे भी इसने अपनी वस्तु को क्या कर लिया, अपनी ओर खींच लिया, ठीक है, या अपने से क्या कर दिया, दूर कर दिया। क्लियर, इसका मतलब यहाँ पे विद्युत क्षेत्र है। अगर हम यहाँ पे रखते हैं इसी को यहाँ पे, तो ये इस वस्तु को नहीं खींचेगा, यानी कि इस आवेशित वस्तु को अपनी ओर नहीं खींचेगा, ना अपने से दूर करेगा, क्योंकि ये इसके क्षेत्र से बाहर है। इसका मतलब ये है कि ये जो क्षेत्र है, ये, ये आवेश का क्षेत्र हो गया, यानी कि इसको बोलेंगे विद्युत क्षेत्र। यानी जहां तक कोई आवेश किसी वस्तु को अपनी ओर खींचेगा या अपने से दूर करेगा, यानी कि उस पर बल का अनुभव कराएगा, उसे कहते हैं हम लोग विद्युत क्षेत्र। समझ में आ गई बात आपको, विद्युत क्षेत्र क्या है? तो डेफिनेशन भी यही है, क्या है, किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां तक वह किसी अन्य वस्तु पर बल का अनुभव कराता है, ठीक है, विद्युत क्षेत्र कहलाता है। यानी किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां तक वो किसी अन्य वस्तु पर बल का अनुभव कराए, तो उसे क्या बोलेंगे हम लोग, विद्युत क्षेत्र बोलेंगे। ये तो क्लियर हो गया, यानी कि विद्युत क्षेत्र तो हो गया। अब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मतलब होता है कितना विद्युत क्षेत्र लगेगा, ठीक है, यानी कि तीव्रता क्या होगी, कहां पे कम होगी, कहां ये किसी वस्तु को अपनी ओर जल्दी से खींचेगा, यानी ज्यादा तीव्रता होगी, ज्यादा ताकत लगाएगा, और कहां पे कम लगाएगा, उसको बोलते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ठीक है, तो यहाँ पे हम कुछ बातें समझेंगे, जैसे कि ये तो आपको समझ में आ गया। अब हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करते हैं। जैसे एक आवेश है, ये एक आवेश है, ठीक है, हमने क्या किया, यहां पे एक अंक धनावेश रखा, एक आवेश रखा, तो आपको पता है एक आवेश दूसरे आवेश को क्या करता है, या तो अपनी ओर खींचेगा या अपने से क्या करेगा, दूर दूर करेगा। मान के चलो एक प्लस क्यू आवेश है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, उसे अपनी ओर क्या करेगा, खींचेगा, यानी कि इस पे क्या करेगा, ये बल का अनुभव कराएगा या अपने से दूर करेगा, ठीक है। अगर ये एकांक धनावेश मान के चल रहे हैं तो ये क्या करेगा, उसको दूर करेगा। समझ में आ गई बात आपको? यानी कि ये इस पर क्या करेगा, बल का अनुभव कराएगा। क्या करेगा, ये बल का अनुभव कराएगा। अब कितने बल का अनुभव कराएगा, तो इसको ही बोलते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। समझ में आ गई बात आपको? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है कि एकांक धनावेश पर किसी आवेश के द्वारा लगने वाले बल की मात्रा क्या कहलाती है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है, ठीक है। समझ में आ गया? जैसे मान के चलो ये वाला आवेश इस वाले आवेश पर, इस एकांक धनावेश पर, ठीक है, टेन कूलाम का बल लगा रहा है। कितने का लगा रहा है, टेन कूलाम का। इसका मतलब इसके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, टेन हो गई। समझ में आ गई बात आपको? अगर इसको थोड़ा सा और दूर कर देंगे, यहां से उठा के यहां पे रख दिया, तो अब और दूरी बढ़ गई तो ये क्या होगा, दूरी बढ़ेगी तो क्या होगा, विद्युत क्षेत्र थोड़ा सा कम लगेगा। आपको होता है कोई वस्तु पास होती है तो ज्यादा बल लगता है और दूर होती है तो थोड़ा सा कम लगता है, ठीक है। समझ में आ गया आपको? तो डेफिनेशन क्या है देखो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की, किसी आवेश के द्वारा द्वारा एकांक धनावेश पर, एकांक धनावेश पर लगने वाले बल की मात्रा, एकांक धनावेश पर लगने वाले बल की मात्रा, ठीक है, उस आवेश का या फिर उसकी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है। यहां तक बात समझ में आ गई। अब इसमें दो आवेश हैं, देखो एक आवेश तो ये है, ठीक है, जिसका हम विद्युत क्षेत्र चेक करें, जिसका हम विद्युत क्षेत्र चेक करते हैं उसे बोलते हैं स्रोत आवेश, यानी इसके, इसका विद्युत क्षेत्र क्या कर रहा है, चेक कर रहे हैं। और यहां पे क्या कर रहे हैं, इसके द्वारा चेक कर रहे हैं, तो जिसके द्वारा चेक करते हैं उसे बोलते हैं परीक्षण आवेश। तो ये बात आपको याद रखनी है, परीक्षण आवेश। और ये परीक्षण आवेश हम कितना लेते हैं, तो आपको याद रखना है एकांक धनावेश लेते हैं, एकांक धनावेश। एकांक धनावेश मतलब होता है कम से कम आवेश, ठीक है, जिससे कि ये क्या है, इसका अलग से विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाए, इसीलिए इसको क्या लेते हैं, एकांक लेते हैं, यानी बहुत कम आवेश लेते हैं। इसको हम क्यू नॉट से प्रदर्शित करते हैं, जो कि आपको पहले ही पता है, ठीक है, एकांक धनावेश होता है, क्लियर। तो एकांक धनावेश जितना बल लगता है उसे क्या कहते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो यहीं से फॉर्मूला बन जाएगा, क्या बन जाएगा, तीव्रता का संकेत क्या होता है, ई होता है, ठीक है। तो तीव्रता बराबर क्या होता है, बल, बल लगना होता है ना, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे एफ अपॉन में क्या, परीक्षण आवेश यानी कि क्यू नॉट। ये बन गया विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र, आपको याद रखना है, ई बराबर एफ अपॉन में क्यू नॉट। क्लियर। अब ये तो हो गया इसका सूत्र। अब हम बात करते हैं यहाँ पे क्या, इसके एसआई मात्रक की। तो इसका एसआई मात्रक क्या होगा, देखिए इसका एसआई मात्रक होगा क्या, ई का एसआई मात्रक क्या होगा, आपको पता है एफ का मात्रक क्या होता है, न्यूटन, ठीक है, और क्यू का मात्रक होता है कूलाम, यानी कि न्यूटन बटे कूलाम, ठीक है। या हम बोल सकते हैं इसको एन सी ऊपर जाएगा तो एन सी इनवर्स, यानी न्यूटन कूलाम इनवर्स। क्लियर हो गया, ये तो हो गया एसआई मात्रक। अब हम बात करते हैं इसके विमीय सूत्र की, ठीक है। तो इसका विमीय सूत्र क्या होगा, अब विमीय सूत्र देखते हैं। देखो विमीय सूत्र कैसे बनाएंगे। एफ का विमीय सूत्र क्या होता है, एफ का विमीय सूत्र होता है M L T minus two, ठीक है। क्यू का विमीय सूत्र होता है ए टी, कोई नहीं कट रहा। क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे आएगा एम अकेला आ जाएगा, एल तो अकेला ही है, एम एल, और टी देखो टी यहाँ पे भी है, टी यहाँ पे भी वन, भाग में आता क्या हो जाती है, घट जा घट जाती है, तो टी माइनस कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। दो में से एक गया तो माइनस थ्री आ गया। यहाँ पे कितना आ जाएगा, टी माइनस थ्री, ए ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ए इनवर्स। तो क्या बन गया, M L T minus three A inverse. ये इसका क्या हो गया, विमीय सूत्र हो गया। आया समझ में? पहले हमने सूत्र पढ़ा, उसके बाद ये क्या हो गया, एसआई मात्रक बता दिया, और इसका क्या हो गया, विमीय सूत्र हो गया, ठीक है। तीनों चीज हो गई। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज है, वो आपको पता होना चाहिए कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता सदिश राशि है या फिर अदिश राशि है। तो आपको याद रखना है बेटा, यहाँ पे मैंने वेक्टर पहले लगा दिया था, ठीक है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत, यहाँ पे लाइन बना देता हूं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसी, एक एक सदिश राशि है, सदिश राशि है, ठीक है। पॉइंट याद रखना बच्चों, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसी राशि, एक सदिश राशि है। अब देखो ये सदिश तो हो गई, ठीक है। अब आपको और आगे क्या समझना है, सदिश है तो अकेला परिमाण से काम नहीं चलेगा, मान से काम नहीं चलेगा, आपको दिशा भी बतानी पड़ेगी। तो देखो विद्युत क्षेत्र की दिशा ज्ञात कैसे ज्ञात करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। विद्युत क्षेत्र की दिशा कैसे ज्ञात करेंगे, परिमाण तो निकाल देंगे, इसका इसमें मान रखेंगे, ठीक है। इसमें बल में क्यू नॉट रख देंगे तो आंसर आ जाएगा, लेकिन अब दिशा भी ज्ञात करनी पड़ेगी। तो विद्युत क्षेत्र की दिशा कैसे ज्ञात करेंगे, तो याद रखना एकांक धनावेश, एकांक धनावेश मतलब क्या है, क्यू नॉट है, ठीक है, यानी कि ब्रैकेट में लिख रहा हूं क्यू नॉट पर लगने वाले बल की दिशा, बल की दिशा ही विद्युत क्षेत्र की दिशा होती है। यह बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आगे के डेरिवेशन के लिए, विद्युत क्षेत्र की दिशा होती है। समझ में आया आप लोगों को? ठीक है, तो एकांक धनावेश पर लगने वाले बल की दिशा ही क्या होती है, विद्युत क्षेत्र की दिशा होती है। कैसे होती है ये समझा रहा हूं आपको, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा मिटा देता हूं सिर्फ आपको समझाने के लिए। यहाँ पे देखो, मान के चलो ये आवेश है, देखिए ये आवेश है, क्यू है और यहाँ पे क्यू नॉट है। अब क्या होगा देखो, कैसे दिशा पता करेंगे। जैसे ये ए पॉइंट हमने मान लिया और ये कौन सा बी पॉइंट है, ठीक है। अब कैसे पता करेंगे इधर से इधर की ओर दिशा या फिर इधर से इधर की ओर है। यहाँ पे क्या है बेटा, प्लस क्यू आवेश है और यहाँ पे क्या है, परीक्षण आवेश। आपको पता है ये प्लस क्यू और ये एकांक धनावेश है, यानी ये पहले से ही प्लस है। अगर ये दोनों प्लस हो गए और एक जैसे आवेश हमेशा क्या करते हैं, प्रतिकर्षण का बल लगाते हैं, यानी एक दूसरे से दूर होंगे। यानी ये वाला आवेश, इसमें तो कुछ बल है ही नहीं क्योंकि ये तो बिल्कुल ना के बराबर है। ये वाला आवेश इस पे कौन सा बल लगाएगा, ये वाला बल लगाएगा, यानी इसको अपने से क्या करेगा, दूर करेगा, ऐसे अपने से क्या करेगा, दूर करेगा। तो दिशा किधर की ओर हो रही है, देखो इधर की ओर हो रही है, इसका मतलब इसकी दिशा क्या हो गई, ए बी दिशा हो जाएगी। आगे समझ में, एकांक धनावेश पे किधर की ओर बल लग रहा है, इधर की ओर लग रहा है, एकांक धनावेश की ओर लग रहा है। समझ में आ गई बात आपको, इधर की ओर। तो हमने बोला भी एकांक धनावेश पे जो बल की दिशा जिधर की ओर लगेगी वही क्या होगी, विद्युत क्षेत्र की दिशा होगी, ठीक है। समझ में आ गया। अगर यहीं पे प्लस की जगह क्या होता, माइनस क्यू होता, प्लस की जगह क्या होता, माइनस क्यू। तो आपको पता है माइनस क्यू पे क्या होता, ये माइनस और ये प्लस, तो प्लस वाले को माइनस अपनी ओर क्या करता, खींचता। तो अब दिशा क्या हो जाती, बदल जाती, यानी बी से ए की ओर हो जाती। तो अब देखो एक धनावेश पे किधर की ओर लग रहा है, इधर की ओर लग रहा है, लग रहा है कि नहीं। इसका मतलब यहाँ पे क्या हो गया, दिशा क्या हो जाएगी, बी से ए हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, दिशा ज्ञात कर लेना है। तो समझ में आ गया होगा आपको विद्युत क्षेत्र क्या होता है। I hope आप लोगों को ये video पसंद आ गया। अगर आपको ये video पसंद आ गया प्लीज video को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं।